हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है और लगातार आप लोगों के लिए हेल्पफुल वीडियोज प्रोवाइड किया जाता है। बच्चों बस आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट रहता है कि आप लोग प्लीज शेयर कर दिया करिए। और इसके पहले जो भी हमने वीडियोज प्रोवाइड किया है बच्चों, उसका एक प्लेलिस्ट बना है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2024 के नाम से, उसमें सारे वीडियोज लेक्चर ऐड है। हम जितना मेहनत करते हैं थोड़ा सा उतना आप मेहनत करना शुरू कर दो बच्चों, तो कहीं ना कहीं आपके अच्छे अंक पक्का आएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, सुपर फास्ट रिवीजन में आज बढ़िया क्वेश्चन लेकर आए हैं और एक भी प्रश्न मिस नहीं करेंगे बच्चों। आपको केवल सुनना है और सुन के एग्जाम में जाना है। मैं गारंटेड कहता हूं आपके नंबर अच्छा आएंगे। ऊतकों का निर्माण किसके द्वारा होता है? विटामिन, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन। तो इसमें आंसर हो जाएगा बच्चों प्रोटीन के द्वारा ऊतक का निर्माण होता है। आरएनए में क्या नहीं पाया जाता बच्चों? एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, यूरेसिल पाया जाता है, जबकि थायमीन डीएनए में पाया जाता है, इसलिए आरएनए में थायमीन नहीं पाया जाता। पौधों की कोशिकाओं में महत्वपूर्ण कार्बोहाइड्रेट्स है सेलुलोज, ग्लूकोज, स्टार्च या विटामिन। बताओ सेलुलोज पाया जाता है, मानव शरीर में सेलुलोज नहीं पाया जाता है। पौधों में मुख्य रूप से सेलुलोज पाया जाता है, जिसके कारण पौधे की जो कोशिकाएं होती है, जो तना होता है, कठोर होता है। कौन सा प्रोटीन रक्त प्रवाह में ऑक्सीजन का भी गमन करता है? मतलब ऑक्सीजन प्रवाह किसके कारण होता है? मायोग्लोबिन, इंसुलिन, एल्बुमिन या हीमोग्लोबिन। तो ये मेरे हिसाब से ये हीमोग्लोबिन एकदम करेक्ट आंसर है। सुपर फास्ट रिवीजन करेंगे बच्चों। सभी जीवित कोशिकाओं के अधिकतम प्रभावशाली ऊर्जा वाहक मतलब किसके द्वारा? एएमडी, एडीपी, एटीपी या यूडीपी। तो एटीपी, एड्रोनिन ट्राइफॉस्फेट। ठीक है, चलिए विटामिन बी वन का नाम है राइबोफ्लेविन, एडिपिक अम्ल, थायमीन या एस्कॉर्बिक अम्ल। तो ऑप्शन नंबर डी थायमीन। निम्न में से कौन सा अम्ल विटामिन है? तो एस्पार्टिक लिखा है, एस्कॉर्बिक, एडिपिक या सैक्रिक, तो एस्कॉर्बिक अम्ल हो जाए। निम्न में से कौन सा विटामिन सी का नाम है? एस्कॉर्बिक अम्ल। अगला प्रश्न है, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? Vitamin A, vitamin C, vitamin B या विटामिन डी। बताना बच्चों। तो आपका बेरी बेरी जो रोग होता है वो विटामिन बी की कमी से होता है। तो इसका आंसर लगा लेना बच्चों, विटामिन बी। ठीक है, विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, विटामिन बी से बेरी बेरी। अगला प्रश्न, एंजाइम जो ग्लूकोज को एथेनॉल में रूपांतरित करता है। भाई ग्लूकोज को एथेनॉल में तो जाइमेज एंजाइम है। ठीक है, जाइमेज एंजाइम है। आगे देखिए, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट्स का संचयन कहां पर होता है? संचयन यानी संचय कहां पे होता है, मतलब किस रूप में होता है? ग्लूकोज के रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में, स्टार्च के रूप में, फ्रक्टोज के रूप में। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों ग्लाइकोजन के रूप में। आगे हीमोग्लोबिन क्या है बच्चों? एंजाइम है, विटामिन है, ये ग्लोब्यूलर प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट्स है, तो ये ग्लोब्यूलर प्रोटीन है हीमोग्लोबिन। विटामिन बी ट्वेल्व में किस धातु की उपस्थित होती है? विटामिन बी ट्वेल्व में ये आपका पीबी लेड है, आयरन है, जिंक है, कोबाल्ट है, तो इसका कोबाल्ट आंसर हो जाएगा।
रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन ए की कमी से आपको पता है बच्चों रतौंधी हो जाता है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी, ठीक है, विटामिन डी से आपका रिकेट्स रोग हो जाता है। सभी जीवित कोशिकाओं में अधिकतम प्रभावशाली ऊर्जा वाहक है एड्रोन, सॉरी बच्चों इसका नाम है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, है ना। एटीपी का एड्रोनन बोल दिया था ना, वो गलत है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। इसके बाद आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। पायरिया रोग किस विटामिन की कमी से होता है, ये आप लोगों को बताना है। पायरिया रोग किस विटामिन की कमी से होता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी। थोड़ा सा यहाँ पे पायरिया का मतलब ये होता है कि जो मसूढ़े हो जाते हैं वो फूल जाते हैं, तो वो विटामिन सी की कमी से होता है, तो सा नंबर हो जाता है। चलिए, मानव रक्त में कौन सी शर्करा अधिकतम विद्यमान होती है? D fructose, lactose, D glucose, sucrose. तो इसका राइट आंसर बच्चों सुक्रोज के रूप में रहता है। शर्करा के ताजे अवक्षेप का विलयन का प्रकाशीय घूर्णन में कुछ समय बाद परिवर्तन होना क्या कहलाता है? घूर्णन गति, इन्वर्शन, विशिष्ट घूर्णन या म्यूटारोस। यहां पर क्या लिखा है? म्यूटारोटेशन। तो इसका राइट आंसर है बच्चों सेकेंड नंबर। ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। अब इसका थोड़ा बताओ, बहुधा प्रयोजित डाइसेकेराइड अणु का सूत्र है। डाइसेकेराइड मतलब जिसमें दो मोनोसेकेराइड जुड़ जाते हैं, ठीक है। आप लोग देखो C twelve H twenty two O eleven, ये क्या है, कोई बता सकता है किसका सूत्र है? तो ये आपका बच्चों सुक्रोज है, जो कि डाइसेकेराइड के रूप में कहलाता है। तो राइट आंसर आप इसको लगा देना। राइबोज के संबंध में निम्न कथन असत्य है। यह पॉलीहाइड्रॉक्सी यौगिक है, यह एल्डिहाइड शर्करा है, इसमें छह कार्बन परमाणु होते हैं, इसमें ध्रुवण घूर्णकता होती है। तो इसका जो कथन असत्य है इसमें बच्चों ये इसमें छह कार्बन परमाणु, ये आपका कथन असत्य है। रक्त में ग्लूकोज का मात्रात्मक निर्धारण किया जाता है टालेन अभिकर्मक से, क्षारीय आयोडीन विलयन से, बेनेडिक्ट विलयन से या ब्रोमीन जल से। तो इसका राइट आंसर है आपका बेनेडिक्ट विलयन। आगे देखिए, कौन सा ग्लिसराइड नहीं है? वसा, फास्फोलिपिड, तेल या साबुन। बताओ आप लोग कौन सा बच्चों? तो साबुन जो है वो ग्लिसराइड नहीं है।
तो ये हो गए आपके बहुविकल्पी प्रश्न। इसके बाद बच्चों रिक्त स्थान वाले प्रश्न हैं जिसे आपको तैयार करना है। फटाफट आपको मैं यहाँ पे बताते चलूंगा, आप लोग तैयार कर लेना। ग्लूकोज छह कार्बन युक्त मोनोसेकेराइड है। ग्लूकोज और फ्रक्टोज बच्चों मोनोसेकेराइड होता है। एमिनो समूह एवं कार्बोक्सिलिक समूह की परस्पर क्रिया से बनने वाला जो बंध है वो आपका पेप्टाइड बंध होता है बच्चों। कौन सा बंध होता है? पेप्टाइड बंध होता है। ठीक है, यहाँ पे आपका हो जाएगा मोनो, ठीक, इसका हो जाएगा पेप्टाइड। शॉर्टकट में लिखता हूं। विकृतीकरण प्रोटीन की संरचना का प्रभावित नहीं करता। कौन प्रभावित नहीं करता? तो ये हो जाएगा प्राथमिक संरचना को प्रभावित नहीं करता, प्राथमिक संरचना को प्रभावित नहीं करता। प्रोटीन किसका बहुलक है बच्चों? तो एमिनो अम्ल का बहुलक है, एमिनो अम्ल का बहुलक है। प्रोटीन किसका बहुलक है? एमिनो अम्ल का बहुलक है। डीएनए में नहीं पाया जाता, तो डीएनए में यूरेसिल नहीं पाया जाता क्योंकि बच्चों इसमें थायमीन पाया जाता है। ठीक है, आरएनए में यूरेसिल होता है और डीएनए में यूरेसिल नहीं पाया जाता है। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी। मैंने अभी इसके पहले भी बताया था, विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है फाइब्रिनोजेन। फाइब्रिनोजेन प्रोटीन जो होता है, फाइब्रिनो, फाइब्रिनोजेन, फाइब्रिनोजेन प्रोटीन जो होता है बच्चों, ये आपके रक्त के थक्का बनाने में मदद करता है। आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? सबको पता है, घेंघा रोग होता है। कौन सा रोग होता है बच्चों? घेंघा रोग होता है। हार्मोन रक्त में शर्करा की मात्रा को संतुलित करता है। कौन सा हार्मोन? इंसुलिन। इंसुलिन जो होता है बच्चों वो शर्करा को नियंत्रित करता है और जब शुगर की बीमारी होती है, है ना, डायबिटीज, तो इंसुलिन की गोली दी जाती है, इंसुलिन का टेबलेट लगाया जाता है, ओ सॉरी इंजेक्शन लगाया जाता है। ग्लूकोज के ऑक्सीकरण में एटीपी के कितने अणु उत्पन्न होते हैं? ठीक है, अड़तीस एटीपी के रूप में अणु उत्पन्न होते हैं। आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है, ये तो आप पढ़ चुके हैं, कोई दिक्कत है नहीं। ग्लूकोज के ऑक्सीकरण में एटीपी में अणु उत्पन्न होते हैं, ये भी थोड़ा सा रिपीटेड क्वेश्चन है। तो ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से अड़तीस एटीपी रिपीटेड हो गया है। जीवों में जटिल अणुओं का टूटना क्या कहलाता है? इसका आंसर आप लोग लिख लेना, केटाबोलिज्म। क्या कहलाता बच्चों? केटाबोलिज्म। अगला प्रश्न है, हाइपरग्लाइमेसिया में रक्त में किसकी मात्रा बढ़ जाती है बच्चों? तो शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है। प्रोटीन की मौलिक इकाई है, बताओ, मतलब प्रोटीन किससे मिलकर बना होता है? एमिनो अम्ल। तो यहाँ पर एमिनो अम्ल, एमिनो अम्ल आपका मौलिक इकाई है, मतलब एमिनो अम्ल से बना होता है। हीमोग्लोबिन आयरन का, हीमोग्लोबिन आयरन का क्या है बच्चों, कैसा यौगिक है?
तो यहां पर आपका आंसर हो जाएगा हीमोग्लोबिन आयरन का संकुल यौगिक है। अगला बच्चों, जंतु एवं पौधों में प्राप्त, जंतु एवं पौधों से प्राप्त तेल व वसा क्या कहलाता है बच्चों? लिपिड कहलाता है। क्या कहलाता है? लिपिड कहलाता है। क्या कहलाता है? लिपिड कहलाता है। विटामिन बी टू का, विटामिन बी टू का नाम बताना है, राइबोफ्लेविन। क्या होता बच्चों? राइबोफ्लेविन, ठीक है, विटामिन बी टू का, विटामिन बी वन का थायमीन, विटामिन बी टू का राइबोफ्लेविन होता है नाम। अगला प्रश्न आप तो फटाफट दे सकते हैं आंसर, इसमें कोई दिक्कत नहीं। रक्त थक्का जमाने के लिए कौन सा प्रोटीन उत्तरदायित्व तो है? फाइब्रिनोजेन आपने पढ़ लिया है। अमीनो अम्ल को आपस में बनाने से पेप्टाइड बंध का निर्माण होता है। ग्लूकोज के पायरेनोज वलय होता है, जबकि फ्रक्टोज में फ्यूरेनोज, फ्यूरेनोज वलय होता है। इसमें पायरेनोज होता है, उसमें फ्यूरेनोज वलय होता है। शरीर के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है बच्चों? कार्बोहाइड्रेट्स। क्या है? कार्बोहाइड्रेट्स। हमारे शरीर द्वारा निर्मित ना होने वाले एमिनो अम्ल जो शरीर को बाहर से प्राप्त, मतलब बाहर से प्राप्त होते हैं, तो वो आवश्यक एमिनो अम्ल कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? आवश्यक एमिनो अम्ल। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। डाइसेकेराइड का सूत्र शक्कर का दे देना भाई, C twelve H twenty two O eleven, C twelve H twenty two O eleven, ये आपका डाइसेकेराइड है। मोनोसेकेराइड के दो इकाई जुड़ जाए डाइसेकेराइड। कैल्सीफेरॉल किस विटामिन का नाम है? विटामिन डी का नाम है। दूध में उपस्थित डाइसेकेराइड शर्करा क्या है बच्चों? लैक्टोज। क्या है? लैक्टोज। रक्त में उपस्थित ऑक्सीजन वाहक हीमोग्लोबिन पढ़ लिया आपने। मनुष्य के शरीर के द्वारा कितने अमीनो अम्ल संश्लेषित होते हैं? दस। ऐसा क्यों? क्योंकि भाई दस जो होते हैं मानव के शरीर में संश्लेषित होते हैं और दस जो होते हैं आवश्यक होते हैं। टोटल बीस एमिनो अम्ल मानव के शरीर में होता है, है ना। आगे चले, कहां पे गया क्वेश्चन भाई? आरएनए अणु में थायमीन के स्थान पर कौन सा प्रेरण है? तो यूरेसिल होता है आरएनए में, सही है। डीएनए में थायमीन। पॉलीसेकेराइड में मोनोसेकेराइड की इकाइयां आपस में एक दूसरे से किस बंध के द्वारा जुड़े रहते हैं? तो आपका इसका हो जाएगा ग्लाइकोसाइड बंध। लिख लेना बच्चों, पॉलीसेकेराइड को मोनोसेकेराइड से जोड़ना है, इकाई के रूप में जुड़ते हैं तो ग्लाइकोसाइड बंध लगता है। रक्त का थक्का बनाने में सहायक प्रोटीन का नाम, ये तो बार बार क्वेश्चन आ गया, फाइब्रिनोजिन। बाल, ऊन तथा रेशम में उपस्थित प्रोटीन का नाम बताओ तो कैरोटीन होता है बच्चों। क्या? कैरोटीन। तो मैक्सिमम क्वेश्चन आपके लिए ढूंढ के लाते हैं। देखिए पंद्रह क्वेश्चन तो ये हो गया भाई साहब, और इसके बाद अठारह क्वेश्चन ये हो गया, और इक्कीस क्वेश्चन ये हो गया। सोचो इक्कीस और अठारह आपका हो गया कितना, उनतालीस, और उनतालीस में दस उनचास, पांच चौवन हो गया।
यार क्या बात है, अधिक ही हो गए क्या, चौवन क्वेश्चन हो गए। उम्मीद करता हूं बच्चों आप लोग बेहतर रूप से ऐसे तैयारी करते चलेंगे। Shiv Coaching Classes में आप लोगों के लिए निःशुल्क पढ़ाया जाता है, तो प्लीज़ पहली बार आए हैं तो चैनल को शेयर जरूर करें लोगों के साथ। टेलीग्राम में जुड़ जाएं, डिस्क्रिप्शन पे हमारे सोशल मीडिया के अदर प्लेटफॉर्म का लिंक आपको मिल ही जाता है, तो प्लीज़ बच्चों सपोर्ट करें और ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर लें। जय हिंद, वंदे मातरम।